नमस्ते, स्वागत है आपका होम गार्डनिंग एंड creativity में।
ये है मेरा Terrace garden और इसमें कई सारे पार्ट हैं कुछ फ्रूट प्लांट लगाए हैं, कुछ फ्लावरिंग प्लांट लगाए हैं और कुछ हैंगिंग बास्केट है। तो कुछ ये प्लांट हैं मेरे फ्लावरिंग और नॉन फ्लावरिंग। तो मैं आज आप लोगों से जो पार्ट अपना शेयर कर रही हूँ वो है वेजिटेबल गार्डन, यानी कि Kitchen garden वाला पार्ट। छोटा सा पार्ट है, बहुत सारी सब्जियाँ मैंने नहीं लगाई हैं, कुछ सब्जियाँ लगाई हैं जैसे डेली यूज आने वाली चीज़ें, तो वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ।
और इधर के पार्ट में ये देखिए, ये है मेरा Kitchen garden वाला एरिया। दिखाती हूँ आपको यहाँ क्या-क्या मैंने लगाया है। तो सबसे पहले ये देखिए, ये है मिर्ची के पेड़। काफ़ी सारे मिर्ची के पेड़ मैंने करीब 10-12 पेड़ मिर्ची के लगाए हैं, वो भी सब 15 इंच के ग्रोइंग बैग और 18 इंच के ग्रोइंग बैग में लगाए हैं। ये देखिए कितना ज़्यादा इसमें फूल आया है। और 2-3 तरह की मिर्चियाँ लगाई हैं। ये गोल वाली है, बिल्कुल रेड होके चेरी जैसी दिखाई देती है, काफ़ी सुंदर। लास्ट ईयर मैंने शेयर किया था। ये देखिए, ये इस तरह के होते हैं, फिर रेड हो जाते हैं। कितनी मिर्चियाँ इसमें लगी हैं। और ये एक टहनी ठीक से बांधते वक्त टूट गई थी मुझसे, ये सारे मुरझा गए हैं, तो मैं इन्हें तोड़ लेती हूँ। और इसी तरह से काम आ जाती हैं, दो चार दो चार रोज़ हमें ये मिर्चियाँ मिल जाती हैं। लास्ट ईयर तो काफ़ी मिर्ची हमारी हुई थी, जो मैंने रेड होने के बाद भी यूज की थी।
ये देखिए, इस बैग में मैंने डाला है अपराजिता का प्लांट।
और ये देखिए, कुछ प्लांट लगाए हैं मैंने भिंडी के, काफ़ी सारे पहले लगे थे, वो पेड़ अब बड़े हो गए हैं। ये छोटे वाले पेड़ हैं। और ये लौकी का की बेल है, इधर तुरई की बेल है। ये लगाए हैं मैंने 18 इंच के ग्रोइंग बैग में।
और ये चाइनीज़ पालक, आप चाहे तो इसका साग बनाइए या फिर पकौड़े बनाइए, काफ़ी टेस्टी लगते हैं और हेल्थ के लिए भी अच्छा है। ऑल सीजन ये हमें मिल जाता है। कटिंग से भी ये इजीली ग्रो होता है पालक जो है। और ये है करेले की बेल, इसमें काफ़ी सारे छोटे छोटे अब लगना स्टार्ट हो गए हैं, फ्रूटिंग होने लग गई है काफ़ी। यहाँ देखिए ये है कुकुम्बर। इधर तुरई में फ्लावरिंग शुरू हो रही है। बहुत नहीं मिलेंगी पर कभी-कभी हमें अपनी छत से सब्जियां मिल जाएंगी। और ये देखिए इधर टोमेटो के प्लांट कुछ लगाए हैं, ये बीज से ग्रो किए हैं और इसमें से आजकल कटिंग भी आप लगा सकते हैं। इधर है बैगन के पेड़ हैं कुछ, ये देखिए इस तरह हो रहे हैं। तो छोटी-छोटी कटिंग इनसे लेके आप नया पेड़ भी बना सकते हैं इससे। और इन्हीं में मैंने कुछ गेंदे के पेड़ भी डाल दिए। ये देखिए भिंडी में भी बीज बन गया है हमारा। और ये है बैगन का पेड़, चार पांच प्लांट मैंने बैगन के लगाए हैं।
ये देखिए ये है भिंडी, भिंडियाँ लगी भी हैं, कुछ सूख भी गई हैं, दो चार मैं तोड़ भी लेती हूँ कभी-कभी। और मसाले वाली भिंडी बन जाती है, ज़्यादा सब्जी नहीं बन पाती है पर एक दो लोगों के लिए बन जाती है इजीली। और यहाँ पर देखिए ये बेल चढ़ी है तुरई की, जिसमें अभी फ्लावरिंग हो रही है। एक दो मैंने इनमें से तोड़ भी लिए हैं पहले। और
इधर फिर से बैगन का प्लांट।
और इधर की तरफ मेरा फ्रूट गार्डन है सारा। ये देखिए ये बड़े से गमले में मेरा लगा है, बहुत बड़ा ये एक ड्रम है जिसमें मेरा मैंगो प्लांट लगा है, जिसमें काफ़ी सारे मैंगो भी आए थे जो मैंने शेयर भी किए थे। और उसी में मैंने लगाई है शकरकंद की वेल। और देखिए यहाँ पर ये टायर प्लांटर है, टायर प्लांटर में मैंने लगाया है लेमन ग्रास। आप देखिए ये टायर है, टायर को मैंने एक बड़े से पॉट के ऊपर, डब्बे के ऊपर रखा है और इसमें लगाई है लेमन ग्रास और नीचे को हैंग करने के लिए वॉन्डरिंग ज्यू लगाई है। काफ़ी सुंदर ये प्लांटर दिखता है। और देखिए ये है अजवाइन का प्लांट, जिससे अजवाइन की जैसी स्मेल आती है और इसके पत्तों से आ, हम लोग पकौड़े बना सकते हैं या फिर हम सैलेड में यूज कर सकते हैं।
और इधर इस बैग में मैंने लगाया है अदरक। ये देखिए इस तरह का ये बैग है। और इधर दूसरे बैग में लगाया है शुगर केन यानी गन्ना। गन्ना लगा हुआ है। और इस वाले बैग में लगाया है हमने अरबी। ये लगी है अरबी। इसके पत्तों की भी काफ़ी अच्छी सब्ज़ी बनती है। और देखिए अब मैं आपको ख़ास चीज़ दिखाती हूँ। ये है पाइनएप्पल जो हम लोग मार्केट से लाते हैं, उसी का टिप जो है तो काट के मैंने ग्रो किया है। तीन प्लांट मेरे पास बन गए हैं ये। ये देखिए, ये छोटा सा एक ये है और एक मैंने ग्रोइंग बैग में, छोटे से बैग में लगाया है। तीन पेड़ ये मेरे बन गए हैं। और देखिए, ये प्लांट जो पान के पत्ते की दिख, तरह दिखाई दे रहा है, ये है हमारे इधर इसको तरुड़ बोलते हैं। जब शिवरात्रि का व्रत होता है उस समय ये काफ़ी मार्केट में मिलता है। इसकी रूट की जो है सब्जियाँ बनती हैं और इसमें एक छोटी छोटी फली भी आती है, कंद टाइप का निकलता है जिससे सब्जी बनती है।
और ये देखिए, ये है स्वीट पोटैटो वाइन। पांच तरह की मेरे पास ये बेलें हैं। और अब मैं जो प्लांट दिखा रही हूँ ये है ड्रैगन फ्रूट का प्लांट। ये इसमें अभी कभी फ्रूटिंग नहीं हुई है, अभी छोटा सा प्लांट है। तो इस तरह कांटे वाला पेड़ है, तो मैंने ये पिलर के साथ रखा है।
और यहाँ पे है कद्दू का प्लांट। और ये है थर्माकोल के बॉक्स, इसमें हल्दी लगा के रखी है एक में। और दूसरे बॉक्स में देखिए ये चाइनीज पालक लगाया है, इसका साग भी बनता है। ये है एक प्याज की वैरायटी जिससे तड़के में यूज किया जाता है।
और देखिए ये है शकरकंद। और ये है तुलसी का पौधा।
और ऊपर से जब इसमें फली आती है तो यानी बीज बनता है तो आप इस तरह तोड़ दीजिए, पिंच कर दीजिए उसे, तो प्लांट काफ़ी घना सा हो जाता है। तो सारे मंजरी को हमने निकाल लेना है तो प्लांट हमारा काफ़ी खूबसूरत हो जाता है, पत्ते काफ़ी निकल जाते हैं। और एक प्लांट है ये इलायची का, इससे इसमें इलायची तो अभी तक नहीं लगी, पर प्लांट काफ़ी पुराना है। और इसके पत्ते से जो है इलायची की जैसी छोटी इलायची होती है ग्रीन वाली, उसकी स्मेल आती है। आप इसे चाय में भी डाल सकते हैं। ये है बेलीफ यानी तेज पत्ता, काफ़ी बड़ा पेड़ हो गया है ये भी। ये है बारह इंच के गमले में।
तो देखिए इस तरह से ये छोटा सा पार्ट है Kitchen garden का। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को।
तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। बाय।